हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे जामिया मिल्लिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी। आप जानते हैं कि उसका जामिया मिल्लिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी का जो आप इस वीडियो में आप जानेंगे कि जो जामिया मिल्लिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी है उसके जो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म यानी एंट्रेंस फॉर्म है उसके वो कब से फिल होगा, उसका टेस्ट कब होगा और उसमें कौन कौन से कोर्स हैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया में जो CUET के अंडर आएंगे। देखो, इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको जामिया और एमयू के बारे में बताया था, बीएचयू के बारे में। तो वहाँ पे जो पहली रिपोर्ट आई थी, जो न्यूज़ में आई थी कि जामिया इस बार कोई भी अपना एंट्रेंस CUET के थ्रू कंडक्ट नहीं करवाएगा, लेकिन जामिया ने फाइनली अपने कुछ कोर्स को CUET के अंडर में कर दिया है। तो उसको हम लोग एक एक करके देखेंगे कि जामिया का फॉर्म कब आएगा, एडमिट कार्ड का पूरी डिटेल लेंगे जामिया के बारे में। चलो देखते हैं, सबसे पहले हम लोग देखें क्या लिखा हुआ है इसमें। देखिए, ये जामिया मिल्लिया प्रॉस्पेक्टस है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। चलें आगे चलें। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमारे पास जामिया में कौन कौन सी चीज़ें हैं। आते हैं मेन मेन पॉइंट पे। देखिए यहाँ पे हमको लिखा हुआ है कि जो जामिया मिल्लिया यूनिवर्सिटी का जो प्रॉस्पेक्टस है वो एक मार्च को आ जाएगा और availability of online admission form, admission form कब से फिल होगा? तीन मार्च से लेके तीन अप्रैल तक, यानी कल से एग्जामिनेशन जो एंट्रेंस फॉर्म है वो फिल होना स्टार्ट हो गया है, वो तीन अप्रैल तक फॉर्म फिल होगा। Opening of the form of for editing, यानी अगर आपको कोई भी करेक्शन करवाना है, कोई फॉर्म में कोई गलती हो गई है, तो वो आपको चार अप्रैल से लेके छः अप्रैल तक आप उसको कर सकते हैं। तो आप देखिए कि फॉर्म कब से फिल हो रहा है, तीन मार्च से लेके तीन अप्रैल तक, फिर उसके बाद चार तारीख से लेके छः अप्रैल तक आपको फॉर्म में जो कोई भी एडिटिंग होगी वो होगा। उसके बाद फिर हमारे पास आए कि date of issue admit card, admit card कब आएगा? अप्रैल दस, दस अप्रैल के आसपास एडमिट कार्ड आना स्टार्ट हो जाएगा। अलग अलग कोर्स का अलग अलग डेट में उसका एंट्रेंस हो रहा है, तो इसीलिए वो अलग अलग डेट में आएगा, यानी दस अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद है हमारे पास एंट्रेंस टेस्ट कब होगा, ये पंद्रह अप्रैल से स्टार्ट होगा। आगे हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से एंट्रेंस कब कब और किस किस डेट में है, किस किस टाइम पे है। उसके बाद है last date for submission the qualifying exam result, यानी कि हमारे पास जो एग्ज़ाम डेट जो रिजल्ट होता है, यानी कि वो रिजल्ट कब आएगा, वो सितंबर तीस के बाद आएगा। यानी ये हमारे पास टेंटेटिव डेट है, हो सकता है कि इसमें कुछ डेटें बढ़ाई सकती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कि ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म तीन मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तीन अप्रैल तक हो सकता है कि फॉर्म कम फिल हो या वेबसाइट में कुछ दिक्कत हो जाए तो वो डेट बढ़ जाए, लेकिन आप अपने फॉर्म को तीन अप्रैल से पहले पहले आप फिल कर लेंगे, ठीक है ना। तो ये वाली जो जो मोस्टली जो डेट चेंज होती है वो ये वाली चेंज होती है कि जो ये हमारे पास ये रिजल्ट वाला होता है, ये रिजल्ट हो सकता है सितंबर में तीस को दे रहे हैं, हो सकता है वो अक्टूबर में दे, हो सकता है वो अक्टूबर लास्ट में दे, अक्टूबर के मिड में दे दे, तो कोई वो नहीं है। लेकिन क्योंकि ये टेंटेटिव डेट है, इसका मतलब होता है कि डेट चेंज हो सकती है या ये भी रह सकती है। चलिए, ये हो गई हमारे पास पूरी इन्फॉर्मेशन पहले की कब फॉर्म फिल होगा, तीन मार्च से लेकर तीन अप्रैल तक। आगे चले इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग हर एक चीज़ को गौर करके देखते हुए चलेंगे, ठीक है ना। ये इधर सब कुछ जामिया मिल्लिया के बारे में लिखा हुआ है। अब देखें यहाँ पे जैसे पीएचडी के लिए है, यहाँ एमए की उसकी चार सेमेस्टर में होता है, पीएचडी को छोड़ दीजिए, जो एमए हिंदी है चार सब्जेक्ट में है, सीट कितनी है तीस है, और उसकी जो एनुअल फ़ीस है वो सात हज़ार दो सौ रुपये। तो ऐसे ही यहाँ पे फ़ीस भी दी हुई है, कितने सेमेस्टर का पेपर है। हमको अभी यहाँ पे देखना है पहले किस किस चीज़ों के लिए है, कितना कितना है। ये तो यहाँ पे पूरा प्रोग्राम दिया हुआ है कि कब कब है जो उसका आ, कितनी फ़ीस है, कितनी सीट है, इसके बारे में। सीट के बारे में मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी, उसके बारे में हम लोग समझेंगे। अब देखो यहाँ पे है application for admission. Application for admission में यहाँ पे लिखा हुआ है हमारे पास faculty of centre offer the programme application fees कितनी होगी। अब देखो सेंटर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ की सात सौ रुपया होगी, है ना। All other faculties BTech B Arch इन सब की कितनी होगी, पाँच सौ पचास रुपया होगी। फैकल्टी ऑफ लॉ के लिए आप अप्लाई करेंगे सात सौ रुपया होगी। Faculty of engineering and technology except BTech, BTech को आप पाँच सौ पचास रुपये की है, बाकी सबके लिए कितनी है, सात सौ रुपया है। फैकल्टी ऑफ एजुकेशन यानी आप बीएड का देंगे, एमएड का देंगे तो उसके लिए आपकी सात सौ रुपये फ़ीस है, ठीक है ना। ये ये हमारे पास एंट्रेंस फ़ीस है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म में कितनी फ़ीस लगेगी उसके बारे में है, ठीक है। अब यहाँ पे देखें इसके बारे में हम लोग और आगे चलते हैं। देखें अब इसका सेंटर कहाँ पे होगा। इसका जो सेंटर होता है एंट्रेंस सेंटर वो दिल्ली में होता है, ठीक है, तिरुवनंतपुरम में होता है, लखनऊ में है, पटना होता है, श्रीनगर होता है, कोलकाता होता है और गुवाहाटी होता है। ये हमारे पास आ, सात सेंटर होते हैं जहाँ पे इसका फॉर्म आपका यहाँ पे सेंटर रह सकता है। आपके पास सात ऑप्शन होते हैं, आप इसी में सातों ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन में सकते हैं। जैसे यूपी में हमारे पास लखनऊ है, बिहार में पटना होता है, ठीक है ना, जम्मू एंड कश्मीर में हमारे पास श्रीनगर है, केरला में तिरुवनंतपुरम है, दिल्ली और उसके आसपास में दिल्ली होता है, कोलकाता है, ठीक है ना। तो ये हमारे पास इतने सेंटर हैं। आगे चले हम लोग आगे देखें इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। हर एक चीज़ को हम लोग गौर से देखते हुए चलेंगे ताकि कोई भी चीज़ आपको छूट ना पाए, ठीक है ना। चलो अब देखते हैं इसमें। अब देखिए हम लोग जो फॉरेनर होते हैं, जो अदर कंट्री के होते हैं, उनके लिए ये डेट दी हुई है, तो ये हमारे लिए उतना मैटर नहीं करता है कि ये इंडिया से बाहर जो है, जैसे बांग्लादेश है, सऊदी है, दुबई है, नेपाल है, इस सब की स्टेट के लिए हमारे पास ये होता है, ठीक है ना। अब आगे चलें तो इसमें हम लोग देखें और सब चीज़ें को देखें। अब ये एमए के बारे में है। एमए का जो पेपर होगा वो हमारे पास कब होगा, बीस चार दो हज़ार तेईस को ग्यारह बजे से साढ़े बारह बजे तक। अब देखें एक बात बताता चलूँ मैं कि जो इसका पीजी का पेपर होता है वो आ, डेढ़ ही घंटे का होता है। कितने घंटे का होता है? डेढ़ घंटे का बस। और ये हमारे पास है कि इसका पेपर देखें, अब यहाँ पे जैसे एम ए पर्शियन, अब एम ए पर्शियन का जो पेपर होगा वो CUET के अंडर में आएगा। जो एम ए पर्शियन का पेपर होगा वो CUET के अंडर में आएगा। उसके बाद देखें हम लोग यहाँ पे हमारे पास हर एक चीज़ की आप इसको नोट डाउन करते जाइए। पोस्ट ग्रेजुएट का भी मैं दिखा रहा हूँ, सब कुछ चीज़ें आप देख लीजिए। अब देखें एलिजिबिलिटी क्या है, आपको पीजी में अगर एडमिशन लेना है तो आपको जैसे सोशलॉजी में आपको लेना है तो आप बीए सोशलॉजी में आपको पचास परसेंट से कम नंबर नहीं होना चाहिए। इसके बारे में आगे चलें, देखिए अब जैसे MA education planning and administration, ये भी हमारे पास CUET के अंडर में आता है। आगे चलें, उसके बाद है एमएससी मटेरियल, देखिए एमएससी केमिस्ट्री के बारे में देख लें तो एमएससी केमिस्ट्री में हमारे पास डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री करवाएगा पंद्रह चार दो हज़ार तेईस को इसका होगा टेस्ट होगा, और जो रिजल्ट होगा वो बीस से पच्चीस दिन के बाद एंट्रेंस के रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास चार ब्रांच होती है, मटेरियल केमिस्ट्री होती है, इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फिजिकल, और हमारे पास जो परसेंटेज होना चाहिए वो केमिस्ट्री में मिनिमम पचास परसेंट रहना चाहिए, यानी आप सॉरी ओवरऑल पचास परसेंट होना चाहिए और केमिस्ट्री के अंदर पचपन परसेंट होगा। यानी जैसे मान लीजिए आपने बी एस सी में आपका अट्ठारह सौ नंबर का अगर आपका पेपर है तो आपको इसका पचास परसेंट तो आपका एवरेज जो परसेंटेज होना चाहिए ओवरऑल परसेंटेज वो पचास परसेंट होना चाहिए, लेकिन स्पेशल केमिस्ट्री के अंदर आपको जो परसेंटेज होना चाहिए वो पचपन परसेंट होगा, सिर्फ केमिस्ट्री का चाहिए। तो ये आपको इतनी कंडीशन होती है जब इसका फॉर्म को फिल करेंगे। अब उसके बाद देखिए एमएससी के लिए है, ये सब हमारे पास है। आगे ऐसे ही आप देखते रहें, बस देख लीजिए सब। अब देखिए यहाँ पे जैसे एमए संस्कृत है, एमएससी डिजास्टर मैनेजमेंट है, ये सब किसके अंडर में आता है? ये सब CUET के अंडर में आता है। सब के सब जो पेपर होगा वो CUET के अंडर में आता है, जो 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 चीज़ें पे मैं बता रहा हूँ आपको। ग्रेजुएशन का हम लोग देखें, अब जैसे हम लोग देखें तो हमारे पास बीए ऑनर्स पर्शियन, अब बीए ऑनर्स पर्शियन जो होता है वो CUET के अंडर में आता है। बीए ऑनर्स उर्दू, जो उर्दू यानी कि पर्शियन, बीए पर्शियन और बीए जो उर्दू होता है, ये सब दोनों के दोनों किस में आते हैं? CUET के अंडर में आते हैं। उसके बाद हमारे पास है जैसे BA honours French studies, history, Latin American studies, ये सब के सब किस में आते हैं? ये दो तीनों कोर्स CUET के अंदर है, ये ग्रेजुएट कोर्स हैं। उसके बाद है बीए और जो ये हमारे पास है होता है, अगला है हमारे पास BA honours economics, BA honours economics ये भी CUET के अंडर में आता है। उसके बाद है यहाँ पे देखें बीएससी फिजिक्स, अगर आप बीएससी ऑनर्स फिजिक्स या बीएससी ऑनर्स आप केमिस्ट्री से करना चाहते हैं, यानी कि बीएससी आप फिजिक्स और केमिस्ट्री से करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे CUET के अंडर में आपको पेपर देना होगा। अब इसकी एलिजिबिलिटी क्या है कि जैसे आप CUET को फॉर्म को फिल करेंगे तो वहाँ पे आप डालेंगे अपने चॉइस में, फिलिंग में यूनिवर्सिटी में, तो आप अगर जामिया को फिल करते हैं तो आपको जो ओवरऑल टेंथ में परसेंटेज होना चाहिए वो आपको पचास परसेंट से अगर कम है तो आप यहाँ पे फिजिक्स के लिए एलिजिबल नहीं है। ऐसा और दूसरी चीज़ कि आपके पास जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होगा क्लास ट्वेल्थ में, फिजिक्स, आपके पास मैथमेटिक्स और आपके पास केमिस्ट्री होना चाहिए। ऐसे ही हमारे पास बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री के लिए, बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री के लिए भी आपको बीएस क्लास ट्वेल्थ में पचास परसेंट चाहिए और आपको जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए ट्वेल्थ में वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, तीनों दोनों में से कोई, यानी कि बायो या मैथ स्ट्रीम कोई भी हो सकता है। उसके साथ ऐसे ही बीएससी ऑनर्स अप्लाइड मैथमेटिक्स, जो बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स है वो CUET के अंडर में नहीं है, लेकिन जो बीएससी ऑनर्स अप्लाइड मैथमेटिक्स है वो CUET के अंडर में है। ऐसे ही हमारे पास है बीएससी बायोटेक्नोलॉजी, ये भी CUET के अंडर में आता है। तो इस तरीके से हमारे पास कुछ कोर्सेज हैं जो बीएससी, बीएससी के या ग्रेजुएशन के हैं जो CUET के अंडर में आते हैं। बाकी जो और पीजी के कोर्सेज मैंने आपको बताया है वो सब हमारे पास किसके अंडर में आते हैं, वो डायरेक्ट उसका जामिया का आपको फॉर्म फिल करना होगा, वहाँ से आप उसका एंट्रेंस करवा सकते हैं। बाकी इसके बारे में मैं आपको और बहुत सारी वीडियो जामिया के बारे में, जैसे जामिया में क्या रिजर्वेशन होता है, जामिया का कौन कौन से रिजर्वेशन है, जामिया के कौन कौन सी यूनिवर्सिटी की जो मार्कशीट होती है उसको वो एलिजिबल मानता है, तो इस सब के बारे में आपको वीडियो देखने के लिए आप एक दिन इंतज़ार कीजिए, आपको अगले दिन इसकी वीडियो मिल जाएगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, आप लोग पढ़ते रहें। Thank you for watching.